हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका अपने ही यूट्यूब चैनल LEARNING CAFE में। आज के वीडियो में बीपीएससी Crown Publication का चौथा Practice Set शुरू करेंगे। सेट तीन तक का वीडियो चैनल पर अपलोड है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, या चैनल के प्लेलिस्ट में जाके आप वो वीडियो सब देख लीजिएगा। अगर आप लोगों के पास ये Practice Set है तो अच्छी बात है, अगर नहीं है तो टेंशन नहीं लेना है, पूरे सेट का पीडीएफ आप लोगों को प्रोवाइड करा दिया जाएगा। तो चलिए चौथा सेट को शुरू कर लेते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, किस वैदिक ग्रंथ में वर्ण शब्द का सर्वप्रथम नामोल्लेख मिलता है? ऋग्वेद में। ऋग्वेद के दसवें मंडल के पुरुष सूक्त में वर्ण व्यवस्था की उत्पत्ति का वर्णन है, जिसमें यह कहा गया है कि परम पुरुष के चार अंगों से चार वर्णों की उत्पत्ति हुई है। मुख से ब्राह्मण, बांह से क्षत्रिय, जांघ से वैश्य तथा पैर से शूद्र। वैसे ऋग्वेद में वर्ण शब्द रंग के अर्थ में प्रयोग किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राचीन भारत के बौद्ध मठों में पवरण नामक समारोह आयोजित किया जाता था, जो जो वर्षा ऋतु के दौरान मठों में प्रवास के समय भिक्षुओं द्वारा किए गए अपराधों की स्वीकारोक्ति का अवसर होता था। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन एक जैन तीर्थंकर नहीं है? नागमुनि। जैन धर्म में चौबीस तीर्थंकर हुए। प्रथम तीर्थंकर ऋषभदेव और अंतिम तीर्थंकर महावीर स्वामी। अजातशत्रु के वंश का नाम क्या था? हर्यक। मगध साम्राज्य के संस्थापक काशी एवं अंग के विजेता तथा बुद्ध के परम मित्र बिंबिसार का अंत इतिहास के उस दुखद पक्ष का स्मरण दिलाता है जिसमें राज्य लोभ में खूनी रिश्तों की कोई अहमियत नहीं दी गई। इस दुखद घटना में इसके सर्वाधिक प्रिय पुत्र अजातशत्रु का हाथ था। गौतम बुद्ध का चचेरा भाई देवदत्त था, जो बुद्ध से घनिष्ठता के कारण बिंबिसार से ईर्ष्या करता था। इन्हीं के उकसाने पर अजातशत्रु ने पिता की हत्या की थी। अजातशत्रु लगभग बत्तीस वर्ष चार सौ बिरानवे से चार सौ साठ ईसा पूर्व तक शासन किया था। यह हर्यक वंश का शासक था। उस वीर भारतीय राजा का नाम बताइए जिसे सिकंदर ने झेलम नदी के तट पर पराजित किया था। पुरु या पोरस। सिकंदर के आक्रमण के समय पोरस का राज्य एक शक्तिशाली राज्य था। यह राज्य झेलम तथा चिनाब के बीच स्थित था। यहाँ के शासक एवं अभिसार के राजा के बीच संभवतः मैत्रीपूर्ण संबंध था, क्योंकि अभिसार के शासक ने सिकंदर के आक्रमण के दौरान पुरु की मदद की थी। लेकिन पोरस युद्ध में पराजित हो गया, लेकिन सिकंदर ने इन्हें अपना मित्र बना लिया था।
सिल्यूकस, जिनको अलेक्जेंडर द्वारा सिंध एवं अफगानिस्तान का प्रशासक नियुक्त किया गया था, को किस भारतीय राजा ने हराया था? चंद्रगुप्त। सिकंदर की मृत्यु के बाद उसके पूर्वी प्रदेशों का उत्तराधिकारी सिल्यूकस हुआ। वह एंटियोकस का पुत्र था। बेबीलोन तथा बैक्ट्रिया को जीतकर उसने पर्याप्त शक्ति अर्जित कर ली थी। वह अपने सम्राट द्वारा जीते गए भारत के प्रदेशों को पुनः अपने अधिकार में लेने को उत्सुक था। इस उद्देश्य से 305 ईसा पूर्व के लगभग उसने भारत पर पुनः चढ़ाई की तथा सिंधु तक आ पहुंचा। चंद्रगुप्त मौर्य ने इसे पराजित किया। कालांतर में दोनों में संधि हो गई तथा एक वैवाहिक संबंध भी स्थापित हो गया। क्वेश्चन नंबर सेवन, कलिंग युद्ध का विवरण हमें ज्ञात होता है तेरहवें शिलालेख द्वारा। कलिंग युद्ध का वर्णन हमें तेरहवें शिलालेख द्वारा प्राप्त होता है। यह शिलालेख कालसी से प्राप्त हुआ है। इस शिलालेख में अशोक ने चार पड़ोसी शासकों टॉलमी, एंटीगोनस, मगस तथा अलेक्जेंडर का उल्लेख किया है। साथ ही वैसे राज्य का भी उल्लेख है जहां उसने धम्म प्रचार किया था। मौर्य काल में सीता से तात्पर्य है राजकीय भूमि से प्राप्त आय। राजकीय भूमि सीता कहलाती थी और इस भूमि पर उत्पादन कार्य के लिए सीताध्यक्ष नामक अधिकारी की नियुक्ति किया जाता था। बुद्ध का किसके सिक्कों पर अंकन हुआ है? कनिष्क। कनिष्क कुषाण वंश का एक प्रसिद्ध शासक था जिन्होंने 78 से 105 ईस्वी तक शासन किया और एक विशाल साम्राज्य का निर्माण किया। कुषाण लेखों में उसे महाराजाधिराज देवपुत्र कहा गया है। कनिष्क के सिक्कों पर बुद्ध, हेराक्लीज, सूर्य, शिव, अग्नि आदि देवताओं के चित्र मिलते हैं। उसे ताम्र सिक्कों में वेदी पर बलि चढ़ते हुए दिखाया गया है। कालिदास किसके शासनकाल में थे? चंद्रगुप्त द्वितीय। कालिदास संस्कृत भाषा के महान कवि और नाटककार थे। उन्होंने भारत की पौराणिक कथाओं और दर्शन को आधार बनाकर रचनाएं की। ये चंद्रगुप्त द्वितीय के नवरत्नों में प्रसिद्ध रत्न थे। कालिदास वैदमी रीति के कवि थे। अभिज्ञान शाकुंतलम कालिदास की सबसे प्रसिद्ध रचना है। कहा जाता है कि कालिदास अपने प्रारंभिक जीवन में अनपढ़ व मूर्ख थे। इनका विवाह विद्योत्तमा से हुआ था। हर्षवर्धन के शासनकाल में किस चीनी यात्री ने भारत की यात्रा की थी? ह्वेनसांग। यह हर्षवर्धन के काल में भारत आया था तथा अपनी यात्रा विवरण उन्होंने अपनी पुस्तक सी यू की में किया है। महाबलीपुरम में रथ मंदिरों का निर्माण कराया गया था। किसके द्वारा कराया गया था? पल्लवों के द्वारा। मुद्रा राक्षस का लेखक निम्न में से कौन है? विशाखदत्त।
ढाई दिन का झोपड़ा क्या है? तो ये मस्जिद है। ढाई दिन का झोपड़ा ये मस्जिद है। कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा इसका निर्माण कराया गया था। प्रसिद्ध विजय विट्ठल मंदिर जिसके छप्पन तक्षित स्तंभ संगीत में स्वर निकालते हैं, कहाँ अवस्थित है? हम्पी में। निम्नलिखित सूफियों में से किसने कृष्ण को औलिया के रूप में माना? शाह मोहम्मद गौस। मुगलों एवं मेवाड़ के राणा के मध्य चित्तौड़ की संधि किस शासक के शासनकाल में हस्ताक्षरित हुई थी? जहांगीर के शासनकाल में। महाराणा प्रताप और मुगलों के बीच प्रसिद्ध युद्ध 1556 ईस्वी में हल्दीघाटी का युद्ध हुआ। युद्ध का परिणाम अनिर्णीत रहा और छापासार युद्ध जारी रहा। महाराणा प्रताप की मृत्यु के बाद इनके उत्तराधिकारी अमर सिंह ने युद्ध को जारी रखा, लेकिन अंततः वे 1615 ईस्वी में मुगलों के साथ चित्तौड़ की संधि की। इसके तहत राणा ने मुगलों की अधीनता स्वीकार की तथा बादशाह जहांगीर ने राणा को समस्त विजित क्षेत्र वापस कर दिया। पटना में किस सिख गुरु का जन्म हुआ था? गोविंद सिंह का। गुरु गोविंद सिंह सिखों के दसवें गुरु थे, जिनका जन्म पटना में 22 दिसंबर सोलह सौ छियासठ ईस्वी को हुआ था। इनके बाद गुरु ग्रंथ साहेब को गुरु मान लिया गया। इन्होंने खालसा की स्थापना की। इन्होंने सिखों के लिए पंचककार अनिवार्य कर दिए। कोस, कच्छ, करा, कंघा, कृपाल ये पांच थे। उन्होंने पाहुल नामक त्योहार भी चलाया। 1708 ईस्वी में नांदेड़ नामक स्थान पर गुरु गोविंद सिंह की हत्या एक पठान ने चाकू घोंपकर कर दी थी। भारत में पुर्तगाली शक्ति का वास्तविक संस्थापक कौन था? अल्बुकर्क। 1503 ईस्वी में अल्बुकर्क भारत आया और उसने पुर्तगीजों का कार्यालय कोचीन में बनाया। भारत में पुर्तगाली शक्ति का वास्तविक नींव डालने वाला अल्बुकर्क ही था। 1509 ईस्वी में अल्बुकर्क गवर्नर बना। 1510 में उसने बीजापुर से गोवा छीन लिया। पहली बार पुर्तगाली पुरुषों को भारतीय स्त्रियों से विवाह करने के लिए प्रोत्साहित किया। इनमें से किस गवर्नर जनरल ने सबसे पहले पृथक निर्वाचन मंडल की व्यवस्था मुसलमानों को जीतने व उन्हें कांग्रेस के विरुद्ध करने के लिए इस्तेमाल की? लॉर्ड मिंटो। अठारह सौ सत्तावन की विद्रोह के ठीक बाद बंगाल में निम्नलिखित में से कौन सा विप्लव हुआ? नील उपद्रव। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के ठीक बाद नील विद्रोह हुआ था। यह विद्रोह अठारह सौ उनसठ से साठ ईस्वी में बंगाल के नदिया जिले के गोविंदपुर गांव में शुरू हुआ था। नील विद्रोह नील उत्पादक किसानों पर उनके मालिकों द्वारा किए गए अत्याचार के विरोध स्वरूप हुआ था। बाद में यह विद्रोह जैसोर, बरियाल, राजशाही, फरीदपुर, पावना आदि क्षेत्रों में भी फैल गया।
पत्रकार के कर्तव्य का निर्वहन करते हुए जेल जाने वाला प्रथम भारतीय कौन था? सुरेंद्रनाथ बनर्जी। पत्रकारिता के लिए ब्रिटिश द्वारा सजा पाने वाले पहले भारतीय सुरेंद्रनाथ बनर्जी थे। श्री बनर्जी को न्यायाधीश नॉरिस के फैसले के खिलाफ लिखने के लिए सजा हुई थी। नॉरिस द्वारा शालिग्राम की मूर्ति को लेकर दिए गए फैसले से बंगाली हिंदुओं की भावनाओं को ठेस पहुंचा था। श्री बनर्जी ने अठारह सौ तिरासी ईस्वी में अपने अखबार बंगाली में इसके खिलाफ लिखा, जिसके कारण इन्हें दो मास की सजा हुई थी। राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि किसने दी थी? अकबर द्वितीय ने। राजा राम मोहन राय मुगल बादशाह अकबर द्वितीय के समकालीन थे। इन्होंने राम मोहन राय को राजा की उपाधि दी थी। अकबर द्वितीय ने अंग्रेजों से मिलने वाली पेंशन को बढ़ाने संबंधी पक्ष रखने के लिए इन्हें इंग्लैंड भेजा था। इस समय ब्रिटेन का राजा विलियम चतुर्थ था। राजा राम मोहन राय की मृत्यु अठारह सौ तैंतीस ईस्वी में लंदन में हुई थी। इंग्लैंड के ब्रिस्टल में ही उनकी समाधि है। निम्नलिखित में से कौन एक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से कभी संबद्ध नहीं रहे? सर सैयद अहमद खान। वह कौन था जिसने गदर पार्टी को स्थापित किया? लाला हरदयाल। विदेश में रहने वाले भारतीय वैसे क्रांतिकारी थे जिनका उद्देश्य भारत आकर अंग्रेजों के विरुद्ध युद्ध करना नहीं था, बल्कि वे भारतीय क्रांतिकारियों को धन एवं अस्त्र शस्त्र से मदद करना चाहते थे। इन्हीं में से एक लाला हरदयाल थे, जो सैन फ्रांसिस्को में उन्नीस सौ तेरह ईस्वी में गदर पार्टी की स्थापना की थी। इनके अन्य सदस्य परमानंद, सोहन सिंह भाकना, हरनाम सिंह टुडीलाट, करताल सिंह सराभा इत्यादि थे। निम्न में से किस आंदोलन से गांधी जी संबंधित नहीं थे? स्वदेशी आंदोलन। स्वदेशी आंदोलन से गांधी जी संबंधित नहीं थे। इस आंदोलन का प्रारंभ बंगाल विभाजन के बाद हुआ था और यह 1905 से 1911 ईस्वी तक चला था। इस समय गांधी जी दक्षिण अफ्रीका में थे। वे दक्षिण अफ्रीका से 9 जनवरी 1915 ईस्वी को भारत लौटे थे। प्रभावती देवी किस क्षेत्र की स्वतंत्रता संग्राम सेनानी थी? पटना की। प्रभावती देवी नारायण वर्तमान बिहार राज्य से एक भारतीय स्वतंत्रता सेनानी थी और ये जयप्रकाश नारायण की पत्नी थी। यह पटना की प्रसिद्ध स्वतंत्रता संग्राम सेनानी थी। जयप्रकाश नारायण किस पार्टी से जुड़े थे? कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी। उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में पटना में कांग्रेस समाजवादी पार्टी का गठन कांग्रेस के भीतर ही जयप्रकाश नारायण, आचार्य नरेंद्र देव, मीनू मसानी एवं योगेंद्र शुक्ल द्वारा किया गया था।
भारत में क्रिप्स मिशन किस वर्ष आया? 1942 ईस्वी में। द्वितीय विश्व युद्ध में 1940 से 42 ईस्वी के बीच एक भयानक मोड़ आया और जापान जैसे छोटे देश की शक्ति अत्यधिक बढ़ गई। इसने रूस को पराजित किया, अमेरिका के पर्ल हार्बर पर हमला किया। जापान भारत की सीमा तक आ पहुंचा था। अतः मित्र राष्ट्रों को यह भय हो गया कि कहीं भारत जापान के साथ न मिल जाए। मित्र राष्ट्रों के दबाव के कारण ब्रिटेन द्वारा क्रिप्स मिशन 1942 ईस्वी में भारत भेजा गया। आज़ाद हिंद सरकार के निर्माण की घोषणा की गई इक्कीस अक्टूबर 1943 ईस्वी को। अंग्रेजों द्वारा भारतीयों को उन्नीस सौ सैंतालीस में सत्ता हस्तांतरण किए जाने के समय कांग्रेस अध्यक्ष कौन था? J B Kripalani. J B Kripalani तेईस नवंबर 1946 को कांग्रेस के मेरठ अधिवेशन के अध्यक्ष बने थे, जो नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस तक कांग्रेस के अध्यक्ष रहे। निम्नलिखित में से कौन स्वतंत्र भारत का प्रथम गवर्नर जनरल था? लॉर्ड माउंटबेटन। स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल माउंटबेटन थे। ये भारत के अंतिम गवर्नर जनरल थे। मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड की रिपोर्ट, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड की रिपोर्ट भारत सरकार अधिनियम 1919 का आधार बनी। मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिपोर्ट भारत सरकार अधिनियम 1919 का आधार बनी थी। इस अधिनियम के द्वारा प्रांतों में द्वैध शासन व्यवस्था की स्थापना की गई थी। इस अधिनियम के द्वारा गृह सरकार में परिवर्तन किया गया। भारत सचिव का वेतन ब्रिटेन से मिलने लगा। भारत के लिए एक नए पदाधिकारी उच्चायुक्त की नियुक्ति की गई, जिसका वेतन भारत से मिलना था। इस अधि इस अधिनियम में पहली बार भारत में द्विसदनात्मक केंद्रीय व्यवस्थापिका स्थापित की गई। भारतीय राजनीति में उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद किस महिला ने सर्वाधिक योगदान दिया? अरुणा आसफ अली, ऑप्शन ए हो जाएगा Aruna Asaf Ali. Guilty man of India's partition पुस्तक किसने लिखी है? डॉक्टर राम मनोहर लोहिया। नाथुला दर्रा किस राज्य में स्थित है? सिक्किम में। मोरीबंद डेल्टा निम्नलिखित में से किस डेल्टा का एक उपविभाग है? बंगाल डेल्टा का। निम्नलिखित में से कौन सा एक लैगून नहीं है? पेरियार झील। पेरियार झील जो है ये लैगून झील नहीं है। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सत्य नहीं है? ऑप्शन ए देखिए, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सत्य नहीं है? तो यहाँ पर आपको गलत कथन को चुनना है। ऑप्शन ए देखिए, घग्गर के जल का इंदिरा गांधी नहर में उपयोग किया जाता है, तो ये गलत है और आपको गलत को ही चुनना है, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इंदिरा गांधी नहर में सतलज एवं व्यास नदी के जल का उपयोग किया जाता है, न कि घग्गर नदी के जल का। इसके बाद नर्मदा अमरकंटक क्षेत्र से निकलती है, तो ये सही है। निजाम सागर मंजीरा नदी पर स्थित है, ये भी सही। पेन गंगा गोदावरी की सहायक नदी है, तो ये भी सही। नेक्स्ट क्वेश्चन, कृषि में शून्य जुताई का क्या लाभ है? तो ऑप्शन ए, पिछली फसल के अवशेषों को जलाए बिना गेहूं की बुआई संभव है, तो ये सही है। चावल की नई पौध की नर्सरी बनाए बिना धान की बीजों का नम मृदा में सीधे रोपण संभव है, सही है। मृदा में कार्बन पृथक्करण संभव है। मृदा के वायु और जल का संतुलित संचार होता है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ई हो जाएगा, एक से अधिक। भारत में प्रथम न्यूक्लियर ऊर्जा स्टेशन की स्थापना कहाँ हुई? तारापुर में। भारत का प्रथम न्यूक्लियर ऊर्जा स्टेशन महाराष्ट्र के पालघर जिले के तारापुर नामक स्थान पर अवस्थित है। इस परमाणु विद्युत गृह का निर्माण उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में प्रारंभ हुआ था और तथा 28 अक्टूबर उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी को चालू कर दी गई। अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन का सचिवालय वर्तमान में निम्नलिखित किस स्थान पर स्थित है? गुरुग्राम में। निम्नलिखित स्थलों या स्मारकों में कौन यूनेस्को की विश्व विरासत स्थल है? चंपानेर पावागढ़ पुरातत्वीय उद्यान, तो ये है। छत्रपति शिवाजी रेलवे स्टेशन मुंबई में जो है ये भी यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में सम्मिलित है। मामल्लपुरम ये भी है। सूर्य मंदिर कोणार्क ये भी है, तो ऑप्शन ई हो जाएगा इनमें सभी। पृथ्वी द्वारा सूर्य की परिक्रमा की समयावधि की तुलना में मंगल ग्रह द्वारा सूर्य की परिक्रमा की समयावधि कम है, तो ये गलत है क्योंकि समय अवधि जो है वो ज़्यादा है। मंगल ग्रह का व्यास पृथ्वी के व्यास की तुलना में कम है, तो ये सही है। सूर्य का व्यास पृथ्वी के व्यास 100 गुना अधिक है, तो ये भी गलत है, तो ऑप्शन डी हो जाएगा राइट आंसर, केवल आर सही है। निम्नलिखित में से किस एक महाद्वीप में उसके संपूर्ण क्षेत्रफल में मैदान भाग का प्रतिशत सर्वाधिक है? यूरोप। पूर्वी समुद्र की स्वामिनी किसका नाम है? श्रीलंका। श्रीलंका को पूर्वी समुद्र की स्वामिनी, एशिया का प्रवेश द्वार, हिंद महासागर का मोती उपनाम से जाना जाता है। कौन सी विश्व की सर्वाधिक गहरी झील है? बैकाल झील। रेडियो तरंगों के विक्षेपण के लिए वायुमंडल के निम्नलिखित स्तरों में से कौन सा स्तर उत्तरदायी है?
आयन मंडल, आयनोस्फीयर। नेक्स्ट क्वेश्चन, महाद्वीपों के अंतस्थों का वार्षिक ताप परिसर तटीय क्षेत्रों की अपेक्षा अधिक होता है, इसका क्या कारण है? इसका कारण है भूमि और जल के बीच तापीय अंतर। निम्न फसल समूहों में से कौन समूह ऐसा है जिसमें कोई फसल या फसलें जैव ईंधन के रूप में प्रयुक्त नहीं की जा सकती? मसूर, चुकंदर, गेहूं। इसके बाद देखिए मैथमेटिक्स का क्वेश्चन है, तो आप आराम से सॉल्व कीजिए, वीडियो को रोक करके पॉज करके। इसका जो राइट आंसर है मैं टिक कर देता हूं, तो सॉल्व करने के बाद सही उत्तर मिला लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर इक्यावन, इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा सात। क्वेश्चन नंबर बावन देखिए, राइट आंसर बावन का हो जाएगा ऑप्शन ए तीन किलोमीटर। तिरपन का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा चार हज़ार छियानवे। एक व्यक्ति बीस रुपया मूल्य के शेयर नौ प्रतिशत लाभांश अदा कर करके खरीदता है, वह अपने धन पर बारह प्रतिशत ब्याज चाहता है। प्रति शेयर का बाजार भाव है, प्रति शेयर का बाजार भाव पंद्रह रुपया है। क्वेश्चन नंबर पचपन देखिए, क्वेश्चन नंबर पचपन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा तैंतीस पूर्णांक one by two. Question number छप्पन, राइट आंसर ऑप्शन बी चार। संतावन का सही उत्तर ऑप्शन ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अंठावन, राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा फोर पॉइंट नाइन मीटर। उनसठ का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा जीरो। निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? क्वेश्चन नंबर साठ, तो यहाँ पर आपको असत्य कथन को चुनना है। ऑप्शन ए देखिए, पाई जो है अपरिमेय संख्या है, तो ये सही है। इसके बाद ई जो है परिमेय संख्या है, ये भी सही है। रूट टू सम संख्या है, तो ये गलत है क्योंकि रूट टू सम संख्या नहीं है, तो ऑप्शन सी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, तेल का एक बैरेल निम्न में से लगभग कितना होता है? एक सौ उनसठ लीटर। दूध का अपेक्षित घनत्व ज्ञात किया जा सकता है लैक्टोमीटर के द्वारा। निम्न कथन पर तथा उससे निकाले गए निष्कर्ष पर विचार कीजिए तथा बताइए कि कौन सा निष्कर्ष सही है। कथन देखिए, भरी हुई गाड़ी को चलाने में उसे चलायमान रखने के लिए आवश्यक ताकत से अपेक्षाकृत अधिक ताकत से धक्का देना पड़ता है, तो इसका निष्कर्ष क्या होगा? तो इसका निष्कर्ष है एक बार गाड़ी चल पड़ने के बाद घर्षण कम हो जाता है, घर्षण जो है कम होता है, तो ऑप्शन सी हो जाएगा। नीचे दिए गए नीचे दिए हुए चार छिद्रों वाले एक फव्वारे के चित्र पर ध्यान दीजिए। फव्वारे के कौन से छिद्र से पानी अधिकतम दूरी तक फेंका जाएगा? तो एक से, ऑप्शन डी हो जाएगा एक। किसी तारे का रंग दर्शाता है, किसी तारे का रंग उसके ताप पर दर्शाता है, तो ऑप्शन जो है बी हो जाएगा उसका ताप। चमगादड़ अंधेरी रातों में उड़ सकते हैं और अपना शिकार भी कर सकते हैं, इसका क्या कारण है? इसका कारण जो है वे पराध्वनि तरंगे निकालते हैं और उन्हीं के द्वारा निर्देशित होते हैं।
डेसिबल किसे मापने के लिए प्रयोग में लाया जाता है? वातावरण में ध्वनि। फिजिकल और नेटवर्क लेयर के बीच कौन सी लेयर पाई जाती है? Data link layer. न्यून तापमानों का अनुप्रयोग होता है अंतरिक्ष यात्रा, चुंबकीय प्रोत्थापन एवं दूरमति में। सर सी वी रमन को भौतिकी का नोबेल पुरस्कार प्राप्त हुआ था 1930 ईस्वी में। सर सी वी रमन को भौतिकी का नोबेल पुरस्कार 1930 में प्रकाश के प्रकीर्णन प्रभाव की खोज के लिए दिया गया था। इस खोज की तिथि 28 फरवरी को प्रतिवर्ष राष्ट्रीय विज्ञान दिवस के रूप में मनाया जाता है। परमाणु नाभु परमाणु नाभिक के अवयव है प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। नीचे दिए गए पदार्थों का उनके घनत्व के अवरोही क्रमानुसार सही अनुक्रम कौन सा है? सोना ग्रेटर देन पारा ग्रेटर देन इस्पात। निम्नलिखित में से कौन सा रवा क्रिस्टल नहीं है? गंधक। गंधक जो है ये क्रिस्टल नहीं है। निम्नलिखित में से किस तत्व की कमी को पूरा करने के लिए कीटभक्षी पौधे कीटों को पकड़ते तथा उनका भक्षण करते हैं? नाइट्रोजन। निम्न में से कौन सा एक कथन सही नहीं है? तो आपको गलत कथन को चुनना है। ऑप्शन ए देखिए, NaCl की मौजूदगी में पेरिस प्लास्टर के स्थाप स्थापन दर में वृद्धि होती है, तो ये सही है। सीमेंट में जिप्सम का योग उसके स्थापन दर को मंद करने के लिए किया जाता है, ये भी सही। सभी क्षारीय मृदा धातु जलायोजित लवण उत्पन्न करते हैं, ये भी सही। बेरियम तथा स्ट्रॉन्शियम प्रकृति में मुक्त रूप में पाए जाते हैं, तो ये गलत है, तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बेरियम तथा स्ट्रॉन्शियम मुक्त रूप में नहीं पाए जाते। सिरका निम्न में से किस एक का जलीय घोल है? एसिटिक अम्ल का। बायोगैस संयंत्र से निष्कासित निम्नलिखित में से कौन सी गैस ईंधन गैस के रूप में उपयोग में आती है? मीथेन गैस, ऑप्शन सी हो जाएगा मीथेन। लौंग में पाया जाने वाला सारभूत तेल निम्नलिखित में से कौन सा है? यूजिनॉल। निम्नलिखित में से किसे भविष्य की धातु कहा जाता है? टाइटेनियम। टाइटेनियम को भविष्य की धातु कहा जाता है। निम्नलिखित युग्मों में कौन सही सुमेलित है? तो सही कथन को चुनना है। ऑप्शन ए सल्फर डाइऑक्साइड दांत, तो ये गलत है क्योंकि सल्फर डाइऑक्साइड अम्ल वर्षा, फ्लोराइड प्रदूषण, भोपाल गैस तरा त्रासदी, तो ये भी सही है, ये भी गलत है। फ्लोराइड प्रदूषण जो है ये दांत दांत में होता है। इसके बाद ऑप्शन सी मिथाइल आइसोसाइनेट अम्ल वर्षा, तो ये भी गलत है। मिथाइल आइसोसाइनेट भोपाल गैस त्रासदी, ओजोन रिक्तता, चर्म कैंसर, तो ऑप्शन डी जो है राइट आंसर हो जाएगा।
निम्न में से बेमेल को ज्ञात कीजिए, जो बेमेल है उसको चुनना है। तो इसका जो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा साइकोलॉजी, क्योंकि निम्न में से साइकोलॉजी या मनोविज्ञान अन्य से जो है भिन्न है, क्योंकि इसमें मानव की सोच व व्यवहार का अध्ययन किया जाता है। बाकी सभी संबंध में जीव विज्ञान की विविध शाखाओं से संबंधित है। हेरोइन प्राप्त होती है अफीम पोस्ता से। पादप कोशिका जंतु कोशिका से किस प्रकार भिन्न होती है? कोशिका भित्ति से। प्लाज्मा में जल का प्रतिशत होता है नब्बे प्रतिशत। प्लाज्मा रक्त के तरल भाग को कहते हैं। यह पीले रंग का द्रव होता है। सामान्यतः प्लाज्मा में नब्बे प्रतिशत जल, छः से नौ प्रतिशत प्रोटीन, शर्करा तथा एक प्रतिशत अकार्बनिक लवण होते हैं। विटामिन सी का रासायनिक नाम है एस्कॉर्बिक अम्ल। विटामिन सी का रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक एसिड है। विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत आंवला को माना जाता है। अन्य पशुओं के मांस की तुलना में मछली का उपयोग स्वास्थ्य स्वास्थ्यकर माना जाता है। क्यों? क्योंकि मछली में होता है, मछली में जो है क्या होता है? बहुअसंतृप्त वसा अम्ल होता है। बीएमडी परीक्षण किया जाता है पहचान करने के लिए, किस चीज़ की पहचान करने के लिए? ऑस्टियोपोरोसिस को पहचानने के लिए। यदि आंख व लेंस अपारदर्शी हो जाए तो आंख का रोग कहा जाता है मोतियाबिंद। मायोग्लोबिन में कौन सी धातु होती है? लोहा। केंद्र में द्वैध शासन किस अधिनियम के अंतर्गत स्थापित किया गया? भारत सरकार अधिनियम 1935 के द्वारा। निम्नलिखित में से कौन सा लक्षण भारतीय परिसंघ और अमेरिकी परिसंघ में समान रूप में पाया जाता है? संविधान के निर्वचन के लिए परिसंघीय उच्चतम न्यायालय। सरकारों द्वारा शुल्क एवं कर लगाने का अधिकार संविधान की किस अनुसूची में उल्लिखित है? सातवीं अनुसूची में। सातवीं अनुसूची में केंद्र एवं राज्यों के शक्तियों का बंटवारा किया गया है। इस प्रकार सरकारों द्वारा शुल्क और कर लगाने के अधिकार का भी उल्लेख सातवीं अनुसूची में ही किया गया है। भारतीय संविधान की उद्देशिका संविधान का भाग है और वैसा ही विधिक प्रभाव रखती है जैसा कि उसका कोई अन्य भाग। मद्रास राज्य बनाम दोराईराजन उन्नीस सौ इक्यावन के मुकदमे में भारतीय सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय के फल निर्णय के परिणाम स्वरूप निम्नलिखित में से किस मौलिक अधिकार को संशोधित किया गया? भेदभाव के विरुद्ध अधिकार। निम्नलिखित में से कौन सा एक सही है? तो आपको सही कथन को चुनना है। ऑप्शन ए देखिए, भारतीय संविधान में मूल अधिकारों को शामिल करने के लिए नेहरू रिपोर्ट ने समर्थन किया था, तो ये बिल्कुल सही है।
भारत के निम्न मुख्य न्यायाधीशों में से किस एक ने राष्ट्रपति के रूप में कार्य किया था? Justice M Hidayatullah. Justice M Hidayatullah पहले मुख्य न्यायाधीश थे जिन्होंने कार्यकारी राष्ट्रपति के रूप में कार्य किया था। निम्नलिखित में से किसका भारत के संविधान में तो स्पष्ट उल्लेख नहीं है पर परिपाटी के रूप में पालन किया जाता है? प्रधानमंत्री यदि निम्न सदन में बहुमत खो दे तो उसे त्यागपत्र दे देना चाहिए। क्वेश्चन नंबर अंठानवे, लोकसभा का कार्यकाल। लोकसभा का कार्यकाल आपातकाल की घोषणा के दौरान एक बार में एक वर्ष तक के लिए बढ़ाया जा सकता है। निम्न क्रियाविधियों में से कौन सी ऐसी धन विधेयक को अंगीकार करा लेगी जो एक बार लोकसभा द्वारा पारित किया जा चुका हो किंतु राज्यसभा द्वारा संशोधित किया गया हो? यह पारित समझा जाएगा यदि लोकसभा इसे दोबारा संशोधन को स्वीकार अथवा अस्वीकार करते हुए पास कर दे। भारत के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति। भारतीय संविधान के निम्न अनुच्छेदों में से किस एक के अधीन राज्यपाल राष्ट्रपति के विचार के लिए किसी विधेयक को आरक्षित रख सकता है? अनुच्छेद 200 के तहत। भारतीय संविधान ने अवशिष्ट अधिकारों को भारतीय संविधान ने अवशिष्ट अधिकारों को संघीय सरकार को दिया है। योजना आयोग की स्थापना कब हुई थी? 15 मार्च 1950 ईस्वी को। योजना आयोग एक गैर संवैधानिक संस्था तथा परामर्शदात्री संस्था थी। इसका गठन 15 मार्च 1950 को केंद्रीय मंत्रिमंडल के एक संकल्प द्वारा किया गया था। सांसदों की अयोग्यता संबंधी विवाद पर कौन निर्णय लेता है? निर्णय जो है कौन देता है? निर्वाचन आयोग के परामर्श से राष्ट्रपति। पंचायती राज को संवैधानिक स्थिति प्रदान करने की संस्तुति निम्न में से किस कमेटी द्वारा की गई थी? M L M Singhvi committee के द्वारा। कर आश्रय किसे कहा जाता है? एक ऐसा देश जो विदेशी नागरिकों को यह सुविधा दे कि उसके देश में रहकर भी कोई कर नहीं देना होगा। Global social mobility index report कौन प्रकाशित करता है? विश्व आर्थिक मंच। आरबीआई का राष्ट्रीयकरण कब किया गया था? उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में। पोकली एक यूनिक सोलाइन चावल की किस्म है जिसकी खेती निम्नलिखित में से किस राज्य में की जाती है? केरल में।
भारतीय अर्थव्यवस्था के भूमंडलीकरण का अर्थ है अन्य देशों के साथ आर्थिक संबंध पर न्यूनतम संभाव्य नियंत्रण रखना। चौवालीसवें शतरंज ओलंपियाड के ओपन सेक्शन में किस देश ने स्वर्ण पदक जीता? उज्बेकिस्तान। दोस्तों अगर आप चैनल पर पहली बार हैं तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पे क्लिक कीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। और वीडियो को लाइक करना मत भूलिए, आपके एक लाइक से मेरा मोटिवेशन बना रहता है। क्वेश्चन नंबर 112, हाल ही में खबरों में रहे वी प्रणव किस खेल से जुड़े हैं? किस खेल से जुड़े हैं? शतरंज से। किस राज्य ने नया अनुच्छेद तीन ए सम्मिलित करने के लिए संविधान विधेयक 2022 पेश किया? आंध्र प्रदेश। भारत के चौदहवें उपराष्ट्रपति के रूप में किसे चुना गया है? जगदीप धनखड़ को। भारत का पहला नाइट स्काई अभयारण्य किस राज्य या केंद्रशासित प्रदेश में खोला जाएगा? लद्दाख में। यूनाइटेड किंगडम के छप्पनवें प्रधानमंत्री के रूप में किसे चुना गया? लीज ट्रस को। किस भारतीय क्रिकेटर ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास की घोषणा की है? सुरेश रैना। किस संस्था ने कोविड नाइन्टीन संबंधित भारत का पहला नेजल वैक्सीन विकसित किया है जिसे डीसीजीआई की मंजूरी मिली है? भारत बायोटेक। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस भारतीय राज्य ने नीति आयोग की तर्ज पर राज्य स्तरीय संस्थान स्थापित करने की घोषणा की है? महाराष्ट्र। किस देश ने विश्व में पहली बार वन्यजीव आर्कटिक भेड़िए का सफलतापूर्वक क्लोन बनाया है? चीन। राष्ट्रीय राजभाषा कीर्ति पुरस्कार प्राप्त करने वाली विज्ञान पत्रिका विज्ञान प्रगति किस संस्थान द्वारा जारी की जाती है? सी एन आई आर के द्वारा। सत्र 2022 से 23 के लिए भारत के किस शहर को पहली बार एस सी ओ पर्यटन और सांस्कृतिक राजधानी के रूप में नामित किया गया? वाराणसी को। श्री महाकालेश्वर श्री महाकालेश्वर मंदिर मध्य प्रदेश के किस शहर में स्थित है? मध्य प्रदेश के उज्जैन में। किस गांव को भारत का पहला नाइन इंटू सेवन सौर ऊर्जा संचालित गांव घोषित किया गया है? मोढेरा को। किस देश ने सूर्य के रहस्यों को जानने के लिए काफो वन उपग्रह लॉन्च किया है? चीन।
अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार 2022 Ben S Bernanke, Douglas W Diamond और फिलिप एच डाइबगिन को किसके लिए दिया गया है? बैंकों और वित्तीय संकटों पर शोध के लिए। हाल ही में एफ ए टी एफ द्वारा जोखिम वाले देशों की सूची में किस देश को जोड़ा गया है? म्यांमार को। इसरो के सबसे भारी rocket L V M three M two ने कितने उपग्रहों को ऑर्बिट में स्थापित किया है? छत्तीस। भारत में नए अमेरिकी राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? एलिजाबेथ जोन्स को। एलिजाबेथ जोन्स को। किस राज्य ने प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी पुरस्कार 2021 में पहला स्थान प्राप्त किया है? उत्तर प्रदेश। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2022 किसको प्रदान किया जाएगा? शरत कमल अचंता को। ICC men's T twenty world cup 2022 player of the tournament किसे चुना गया है? सैम करन को। पटना में गुरु गोविंद सिंह का जन्म किस वर्ष हुआ था? सोलह सौ छियासठ ईस्वी में। भारत का पहला मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक्स पार्क बनाने का कॉन्ट्रैक्ट किसे मिला है? रिलायंस इंडस्ट्रीज को। बिहार के ऋतिक आनंद का संबंध किस खेल से है? बैडमिंटन से। विश्व गुरैया दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? 20 मार्च को। किस फिल्म ने तिरानवे एकेडमी अवार्ड्स में बेस्ट पिक्चर के लिए ऑस्कर जीता है? नोमैडलैंड। विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? सात जून को। हाल ही में बिहार की कौन सी संस्था थ्री I S O प्रमाण पत्र प्राप्त करने वाला देश का पहला संस्था बन गया है? बिहार राज्य बीज निगम। बिहार राज्य बीज निगम देश के पहले संस्था बन गई है जिसने तीन I S O प्रमाण पत्र प्राप्त किया है। बिहार में अधिकतम लिंगानुपात किस जिले का है? Gopalganj. ICC men's T twenty world cup 2022 का विजेता कौन है? इंग्लैंड। बिहार में कुल कितने क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक हैं? दो। बिहार में दो क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक हैं, दक्षिण बिहार बैंक और उत्तर बिहार ग्रामीण बैंक। इससे पहले ग्रामीण बैंक की संख्या तीन थी। सितंबर 2020 के आंकड़े के बाद दो है। बिहार में दियारा भूमि के बारे में कौन सा वाक्य सत्य है? बाढ़ क्षेत्र से विशेष आकृति। निम्न नदियों में कौन सी महाभारत श्रेणी से निकलती है?
बागमती तथा कमला, बागमती और कमला ये दोनों नदी जो है, ये दोनों नदी का उद्गम महाभारत श्रेणी नेपाल से होता है। इसके बाद कोसी देखिए, कोसी का जो है उद्गम गोसाई स्थान, इसका भी नेपाल है। कर्मनाशा का कैमूर की पहाड़ी से ये निकलती है। तो ऑप्शन ई इसका राइट आंसर होगा, एक से अधिक। बिहार का सबसे दक्षिणी जिला है, सबसे दक्षिणी जिला गया है। बिहार का सबसे उत्तरी जिला पश्चिमी चंपारण, दक्षिणी जिला गया, पूर्वी जिला किशनगंज तथा पश्चिमी जिला कैमूर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गौतम बुद्ध वन्यजीव अभयारण्य कहाँ है? बिहार और झारखंड में। सिरुई राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? मणिपुर में। बिहार में पाल चित्रकला शैली पर किसका प्रभाव रहा था? बौद्ध कला प्रभाव। बिहार में प्रकाशित पहला हिंदी समाचार पत्र कौन था? बिहार बंधु। हाल ही में किस एशियाई देश ने आत्महत्या रोकथाम नीति जारी की है? भारत। तो दोस्तों आज के वीडियो में Crown Publication बीपीएससी का चौथा Practice Set कंप्लीट हो गया। तो दोस्तों कैसा लगा ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइए। क्या वीडियो आपको अच्छा लगा या लगता है कि ये वीडियो आपके साथ साथ आपके उन फ्रेंड्स को भी हेल्प कर सकता है, तो अपने दोस्तों के साथ वीडियो शेयर कीजिए। अगर किसी क्वेश्चन का आंसर बाय मिस्टेक मेरे से गलत हो गया है तो कमेंट करके बताइए। तो चलिए अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में Practice Set 5 के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।